आज मैं आपको केरला की बहुत ही फेमस Malabar parotta यानी कि kerala parotta की रेसिपी बनाना बता रही हूँ, जो कि लच्छे पराठे जैसा होता है, पर बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, फ्लेकी और लेयर्ड पराठा है। केरला में इसे parotta बोलते हैं और ये वहाँ की फेमस street food है। आज आप मेरी इस रेसिपी को देखकर घर पे बहुत ही आसानी से Malabar parotta यानी कि kerala parotta आसानी से बना सकते हैं। तो ये soft flaky paratha बनाने के लिए मैंने यहाँ एक बड़े मिक्सिंग बॉल में तीन कप मैदा लिया है रिफाइंड फ्लोर। आप चाहें तो इसे वीट फ्लोर से भी बना सकते हैं, पर अगर आप इसे ओरिजिनली इसे रिफाइंड व्हीट फ्लोर यानी मैदे से ही बनाया जाता है। तो मैदे के साथ मैंने यहाँ पे एक छोटा चम्मच नमक और एक बड़ा चम्मच चीनी डाला है। अब इसमें दो बड़े चम्मच हम घी डालेंगे। घी की जगह पे आप बटर भी डाल सकते हैं।
दो बड़े चम्मच हम इसमें सूजी डाल देंगे।
और ये तीनों चीज़ें डालकर हम मैदे के साथ इसे अच्छे से मिलाएंगे। इसमें अच्छा सा मोइन आ जाना चाहिए। उसके बाद हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एकदम सॉफ्ट सा डो लगाकर तैयार कर लेंगे। तो जो डो है वो हमें बहुत ज़्यादा सख्त नहीं लगाना है, हमें इसका डो एकदम सॉफ्ट ही लगाना है। तो एकदम सॉफ्ट सा डो बनाकर मैंने यहाँ तैयार कर लिया है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा तेल डालकर हम डो को टक करके और कवर कर देंगे एक क्लिंग रैप से और इसको हमें आधे घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देना है ताकि जो डो है वो अच्छे से फूल जाए और तेल भी ऑब्जर्व कर ले। आधे घंटे बाद हम डो को मिक्सिंग बॉल से बाहर निकाल लेंगे और इसे हम पाँच मिनट तक अच्छे से और नीड करेंगे ताकि जितना भी ऑयल हमने डाला था वो सारा ये ऑब्जर्व कर ले। तो ये जो Malabar parotta होता है इसमें तेल थोड़ा ज़्यादा लगता है इसे एकदम फ्लेकी और सॉफ्ट बनाने के लिए। तो इसे नीड करने के बाद हम इसकी लोइयाँ बना लेंगे। तो जितना बड़ा छोटा आप पराठा बनाना चाहते हैं उस हिसाब से इसकी लोइयाँ बना ले। तो मैं बड़े बड़े पराठे यहाँ बना रही हूँ, तो बड़ी बड़ी लोइयाँ बनाकर हम तैयार कर लेंगे। और उसके बाद सारे डो को रोल करने के बाद हम इसे एक प्लेट पर लगा लेंगे और इसके ऊपर हमें फिर से तेल डालना है कम से कम चार बड़े चम्मच। और इसको हम फिर से क्लिंग फ्लिंग से रैप करके आधे घंटे के लिए अलग रख देंगे। आधे घंटे बाद हमारा डो बिल्कुल अच्छे से फूल कर तैयार है और इसी तरह से ये तेल में एकदम भीगा हुआ होता है। तो इसको रोल करने के बहुत से तरीके हैं, बट मैं आपको एकदम इजी सा मेथड बनाना बता रही हूँ आज। इसको रोल करने के लिए आप तेल की मदद से या फिर थोड़ा सा मैदा लगाकर यानी मैदा डस्ट करके ही इसे रोल कर सकते हैं। तो इसको जितना पतला हो सके रोल करते जाएं। तो इसको हल्के हाथों से बेले या फिर हाथों से स्ट्रेच करके इसको फैलाते जाएं और जितना भी पतला हो सके इसको रोल करके स्ट्रेच कर लें। इसके बाद हम नाइफ़ लेंगे और नाइफ़ से हमें इस तरह के पतले पतले स्ट्रिप्स बना लेनी है इसके ऊपर। जैसा मैं आपको दिखा रही हूँ इसी तरह से हम सारे स्ट्रिप्स तैयार कर लेंगे काट कर। और स्ट्रिप्स काटने के बाद हमें इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल अप्लाई कर देना है। तो दोनों तरफ से सारे लच्छों को उंगलियों की मदद से या फिर नाइफ की मदद से इस तरह से इकट्ठा कर ले। उसके बाद हमें इसको रोल करना है तो इस तरह से फोल्ड करते जाएं। अगर आप बड़ा पराठा बनाना चाहते हैं तो आप इसी तरह से स्ट्रिप्स काट कर और फोल्ड करके इसके साथ ही जोड़ सकते हैं। अब इसे हमें हल्के हाथों से बेल लेना है तो थोड़ा सा ऑयल या फिर आटा डस्ट करते हुए हमें इसको रोल करना है। हाथों की मदद से इसको थोड़ा सा फैला लीजिए और फिर जितना पतला हो सके आप इसको हल्के हाथों से ही बेल कर तैयार कर लें। तो बेलने के बाद हमें इसको तवे पर डाल देना है और एक तरफ से जब ये हल्का सा सिक जाए तो इसको पलटकर हमें घी या तेल लगा लेना है। तो दोनों तरफ से एकदम जब ये गोल्डन फ्लेकी हो जाए तो थोड़ा थोड़ा तेल लगाकर इसको अच्छे से सेक लें। तो यहाँ पे देखिए हमारा Malabar paratha सेक कर तैयार है। बारी बारी से हम सारे पराठे को हम सेक लेंगे और पराठे सेकने के बाद जब ये हल्के गरम गरम हो तो सारे पराठे एक साथ ही हम इसको क्लैपिंग मोशन में इस तरह से इसके लच्छे को खोल लेंगे। तो बहुत ही फ्लेकी और सॉफ्ट पराठा बनके तैयार होता है। आप देख सकते हैं इसके लच्छे कितने अच्छे दिख रहे हैं और यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और फ्लेकी बनते हैं। तो आप मेरी ये kerala parotta की रेसिपी को ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं ये भी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। फिर मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।